बेखर अपराद के अपने घर का खुआप होगा शर्मिंदा इताबीर मुस्तहक अपराद के लिए 12 लाख लक्षिरी फ्लैट बनाए जाएंगे इनसाफ हों स्कीम का रमा हफ्ते में एलान मुतवक्ते कप्तान का स्कीम में तमाम मुस्तरा का को चाख सतम करने का बड़ा एलान तमाम घर मेरिट पर बिना सिपारिश के दिये जाएंगे कब्जा माफिया के दिन हुए पूरे सरकारी रहाष गाहों और अराजी पर कब्जा करने वाले हो जाएं खुश्या मुल्तान एंटी कर्प्शन का अका बजिन को ग्रिफ्ट मिलाने का फैसला सहूरत कार सरकारी मुलाजमीन के खिलाफ भी कारवाई होगी गेर कानूनी तोर पर मुकीम अफराद को ठहराने वाले अपसरान और मुलाजमीन की फैरिस की तैयारी शुरू तैजावुजाद के खात्मे के लिए इंतिसामिया मुक्त हर एक वसीरियाला पंचाब के हदायत पर इंसिदादे तैजावुजाद कमेटी काइम कमेटी का सरबरा हर दिले का जिप्टी कमिशनर होगा पंजाब के डिविजनल हेड़कौर्टर्स पर डेशबूर्ट बनाने का फैसना डेशबूर्ट तजावजात और शेजरकारी मोहिम को मोनीटर करेंगे उधर डिप्टी कमिशनर कहरोड पका साकिब अली अतीन ने कब्सा माफिया का तमाम रिकौर्ड तलब कर लिया शेहरे अलिया में तजावजात माफिया की नीटे हुई हराम असकरी बाइपास पर गैर कानूनी थामिरात मिसमाई मुल्दान ग्राउंट से भी तजावजात का खात्मा कर दिया गया हासिलबूर्ट में तीन सो एकर सरकारी अराजी वागुजार करा लिगई कहरोड पका जानबी वहीन में भी तजावजात के खिलाफ उपरेशन 510 के नाल एराजी वागुजार करा लिगई मुजफरगर गोसपा कबरस्तान की 7 के नाल एराजी को वागुजार कर वालिया गया रहीम यार्खान के सादिकाबाद और पुराने बाजार में तजावजात मिस्मार मतासरीन का तजावजात हटाने पर इंतजामिया के खिलाफ एसजाज MN, जवेद, इकपाल, बढ़ाईच और M.P.A. आसित मजीद मुजाकराश के लिए पहुंच गए ताजरों के तहप कुजात बारे, इंतजामिया से बात करने की यकीन दिहानी M.P.A. शेहर अलिया में बिजली के मरसाइल का होगा अजाना M.P.A. मुलतान का मुजाफाती इलाकों में 52 नए ग्रिट स्टेशन्स बनाने का पैसला M.P.A. को हकाम ने 5 साल में लगने वाले नए ग्रिट स्टेशन्स का पेपर वर्क मुकमल कर दिया 10 सालों में किसने कितना कमाया सुभाई वजीर का मेक मेक साइस में मोचूब काली भेडों के गिर्ग घेरा तंक करने का पैसला मिनिस्टर एकसाइस ने डिरेक्टर मुल्तान समेथ तमाम डिरेक्टर से तफसिलाफ की तलब करनी मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कमपनी में 90 करोड रुपे की करप्शन का मौमला स्पेशल आडिटीम M.W.M. की गुजिशता 4 साल का आडिट कराएगी टीम को डेटा की फराहमी के लिए डिरेक्टर फैनेंस पोकल परसन मुकर्द मुल्तान मेर जीम सुई नॉर्दन गैस मीर बहादर भुक्टी करफ्शन केस की समा अडालत ने जीम को जुडिशल डिमार्च पर जिल फेश दिया मुल्तान पॉलिस के आला अफसरान की थानों में अदम दिल जस्पी शहर के आठ आठ आहम थानों में आर्जी एसचोस तायोनाथ मुस्तखिल एसचोस ना होने की वज़ज़ से शहरियों को मुश्किलाथ का सामना मुल्तान एकसाइस में पीने का साफ पानी नायाब करोडों की रिकवरी करने वाले अफसरान को पानी की नाकिस उरद हाल का सामना आने वाले साहिलीन भी मुश्किलाथ का शिकार पानी चोरी करने पर देहशत गर्दी की दपाद के तहत होंगे मुकदमा दर्च जिप्टी कमिशनर वहावलपूर कहते हैं कि पानी चोरी करना घरीब की फसल तबा करने के मुतरादित है स्मोक पर काबू पाने के लिए पंजाब हकुमत की काविश जारी जिप्टी कमिशनर वहावलपूर महम्मद अयूब कान की जानिब से 16 रुकनी कमेटी काइम कमेटी स्मोक कंट्रोल वारिक दामात और आवाम को आगाही देगी जिनुवी पंजाब में क्लीन एंड ग्रीन पंजाब मोहिम भरपूर तरही से जारी वहावलपूर वेस्ट मेनेजमेंट कमपनी का चौक पवारा पर आगाही केम दुनिया पूर जलाई इंतजामिया के जिरे एहतमाम तक्रीब मेल्सी में असिस्टेंट कमिशनर की जिरे खियादत ग्रीन वाक जनुवी पंजाब में नए जंगलाद लगाने के लिए लाहे अमल तयार सुभाई वजीर जंगलाद मुहम्मद सप्साइम खान की रोही से गुपतगू कहां पंजाब भर में रिकार्ड दरफ लगाएंगे और मुसमियाती तबदीलियों पर काबू भी पाएंगे मुल्टान में मुशीर वजीर अला पंजाब हाजी जाविद अख्तर इंसारी का मुल्टान आमद पर शानदार इस्तकबाल घूड डांस पर ढूल की थाप पर भंडे और आदिश बाजी शानदार इस्तकबाल पर कारकुनान का शुक्रिया दा किया PP-217 मुल्टान जिमने इंतखाबात इलेक्शन कमिशन ने हलके में तकररियों सबातलों और तरकियाती स्कीमों के ऐलान पर पाबंदी आयद कर दी पाबंदी का इतलाथ 28 नवंबर तक होगा PP-292 में जिमने इंतखाब पीपल्स पार्टी की जलाई का यादत का नून लीग की हमायत का इलान नून लीग के जलाई सदर डेरा खाजिखान मीर मिर्जा तालपूर की प्रेस कॉनफरेंस पीपल्स पार्टी के जलाई सेक्टरी भी शामिल मैंने अब्दुलगफार बच्टू की नहली के लिए दुलखास पर समात हुई गर अफरात के लिए अपने घर का खुआप होगा आशर मिंदा इताबी मुस्तहिक अफरात के लिए बारान लाक लक्शिरी प्लैट्स बनाए जाएंगे इंसाफ हॉम स्कीम का ड्रमा हफ़ते में एलान भी मतवक्गे अप्तान का स्कीम में तमाम वुजरा का कोटा खत्म करने का बड़ा एलान तमाम घर मेरिट पर बिना स्वारिश के दिये जाएंगे मज़े तफसिला इस रिपोर्ट में तहरी के इंसाफ जराय के मताबिक इंसाफ हॉम स्कीम का करमा हफ़ते एलान मतवको है जराय का कहना है कि हाउसिंग स्कीम के फार्म नादरा अफिसे हासिल करने की तजवीज रखी गई है नादरा के जरी दरखास्तों की चानबिन की जाएगी ताके ये मालूम हो सके कि दरखास गुजार पहले से तो कोई घर नहीं रखता नादरा के जरी दर्खास्तों की स्कूरूटनी का अमल किया जाएगा और स्कूरूटनी के बाद दर्खास्तों को कुरांदाजी में शामिल किया जाएगा हाउसिंग्स कीम की शफाफियत को यकीनी बनाने के लिए वजीर हाउजिंग में महमूद रशीद के तरजमान हाफिज इशा ने इस बात की तश्दीक की है कि मनसूबे की शफाफियत के लिए कावेना के किसी भी वजीर का कोटा नहीं रखा जाएगा जरायका कहना है कि बंजाब में सिर्फ 25 लाग घर तामिर किये जाएंगे जिन में से 12 लाग लगजरी फ्लैट्स होंगे वेवाओं को तरजीरी बन्यादों पर घर दिये जाएंगे कब्जा माफिया के दिन हुए पूरे सरकारी रहाश गाहों और अराजी पर कब्जा करने वाले हो जाएं खोश्याद मुल्तान एंटी कर्फशन का पावजीन को ग्रिफ्ट मिलाने का फैसला कर लिया किया सहुलतकार सरकारी मुलाजमीन के खिलाफ भी कारवाई की जाएगी गैर कानूनी तोर पर मुकीम अफराद को टहराने वाले अफ़रान और मुलासमीन की फैरिस्ट की तैयारी भी शुरू कर दी कर्फशन की खसूसी ट्यूमने सर्वे का आगाज जिला खाने वाल से किया है एंटी करेक्शन हकाम के मताबब सुभाई महिकमों की रहाईशी कालूनियों के गरों में मुकीम अफराद का रिकार्ड मरत्त किया जा रहा है गैर कानूनी तोर पर मुकीम अफराद को ठहराने वाले असरान और मलाजमीन की फैरिस्ट भी तैयार की जा रही है सरकारी कालूनियों के साथ साथ सुभाई महिकमों की अराजी के इस्तमान और काबदीन का रिकार्ड जमा किया जा रहा है तमाव संदिस्टें और रिकार्ड मरत्त करने के बाद काबदीन और उनके महिकमों में बैठे सहुरत कालों के सिलाफ एक्शन लिया जाएगा काबधिन से अराजी और रहाइश गाहे वागजार करवा कर सरकारी तहविल में ली जाएंगी और अब कुछ बात करेंगे गैर कानूनी तजावजात के हवाले से तो तजावजात के खात्मे के लिए इंतिजामिया मतारिक हो गई कमेटी का सरवरा हर जिले का जिप्ती कमिशनर होगा बिला इंतियाज उप्रेशन जारी रहेगा किसी को भी सरकारी जमीन पर कफ़ा करने की अजाज़त नहीं दी जाएगी LDA, RDA, FDA, MDA, GDA और अथारिटीज के जेरे इंतिजाम इलाकों में नजायज कावजीन के खिलाफ सक्त उप्रेशन जारी रहेगा वरीब लोगों, एरिबानों, चाबरी परोशों के खिलाफ कच्छी अबादियों में उप्रेशन नहीं किया जाएगा उदर मुझफर गड़ की जलाए इंतिजामिया ने तजावजात के खिलाफ आप्रेशन तेज़ कर दिया कबरस्तान की साथ के नार एराजी को वाकुसार करवा लिया गया मज़ी तफसिला जानते हैं आमिर डोगर की इस रेपोर्ट पूरे मुल्क की तरह मुझफर गड़ में तजावजात के खिलाफ का रवाई जारी है एसिस्टर कमिशनर मुझफर गड़ अश्रफ गुजर की निगड़ानी में तजावजात का उपरेशन पांच में रोज में दाखिल हो गया अंदूरूने शेहर बाजार में कबजा खत्म कराने के बाद दूसरे मरहले में सरकारी इमारतों पर नाजाए इस कबजा खत्म कराने के लिए आपरेशन शुरू कर दिया गया गौस्पा कबरिस्तान से बलहे का लाकों में सिस्टर कमिशनर अश्रफ गुजर की निगरानी में तजावजात की खिलाप कारवाई के बाद साथ किनाल अरादी बागजार करा ली गए यह साथ ही घैर कानों ने दुकाने और घर मिसमार कर दिये गए अश्रफ गुजर ने कहा कि महलता वार आपरेशन जारी है इन लोगों को दो रोज कबल नोटिस जारी किया गया था जिसके बाद आज कारवाई की जा रही है बीसी मदफरगर कैसर सलीम की हिदायत के बाद आपरेशन जारी है और गहर मुएना मुद्द तक जारी रहेगा किसी भी किसन का कोई दबाव कबूल नहीं किया जाएगा कैमिरमेन मुद्ध अकर्म के साथ आमिर डोगर मजफरगर जनूबी पंचाब भर में वजीर आला की हदायत पर तजावजात माफिया के खिलाफ आपरेशन जारी है आपरेशन के हवाले से ये रिपोर्ट मलाहिसा कीचे लोधरा में इंतजामिया का तजावजात माफिया के खिलाफ आपरेशन यूसी नतीज दिवाहन में शोहदा पुलिस के लिए मुक्तस पांसो दस किनाल रखबा वागुजार कर वालिया गया डिपटी कमिशनर साकीबली अतील कहते हैं कबजा माफिया के खिलाफ बिला इम्तियाज आपरेशन जारी रखेंगे असिस्टन कमिशनर हासिल को मुहमर तयएब और डिपटी डिरेक्टर एंटी करेक्शन आबिद वड़ाईच का ऐकी स्पोर्ड वा में कफजा माफिया के खिलाफ अपरेशन तीस से उसर सरकारीय राजी वा गज़ार कर वाले गई एसि का कहना था कि कफजा माफिया के खिलाफ घरा संग कर दिया सचाहिए तजाफ़दा और मुताबित दुगाने सील कर दी गई वजिर्यालाप पंजाद के हदायत पर साधिकाबाद में तजावजात के अकलाप आपरेशन रोजाना की बन्याद पर जारी है अधिस्टिन कमिश्टर सैफुर रह्मान की जाने से शहर की मुख्लिफ शाराहों और बाजारों में आपरेशन जारी रहा गया मजफरग़ के आलागे गोस पाक कबरिस्टान से मुलाइक का अलाको में लोगों ने गहर कनूनी दुखाने और घर तामीर कर लिए है डिसी मजफरग़ जैसर सलीम ने तमाम लोगों को नोटिस चारी कर दिया है कोड़ों में लोगों ने कपरिश्टान में घर और दुकाने तामीर कर रखी है अब होगा हिसाब दस सालों में किस ने कितना कमाया माल सुभाई वजीर का मैकमे एकसाइस में मौझूद काली भीड़ों के गेरद घेरा तंग करने का फैसला मिनिस्टर एकसाइस ने डिरेक्टर मुलतान समय तमाम डिरेक्टर से तफसिलात भी तलब कर ली मिनिस्टर एकसाइस की जानिव से तमाम डिरेक्टर एकसाइस को तफसिलात जमा करवाने की हिदायश कर दी गई मिनिस्टर एक्साइज की जानी से तमाम डिरेक्टर एक्साइज को इस हवाले से मरासले में लिख लिख लिया गया मरासले में कहा गया कि डिरेक्टर एक्साइज 10 साल में करफशन केसिस की तफसिलाग 40 रिपोर्ट बना कर पेश करें डिरेक्टर एक्साइज ने तमाम केसिस का रिकोर्ड एकठा करना शुरू कर दिया दूसरी जानी मुल्तान एक्साइज में 40 से जाइब इंकौाइरियां एंटिकरप्शन और एक्साइज ओफिस में मुलादमिन के खिलाफ की गई टीम को डेटा की फराहमी के लिए डायरेक्टर फाइनेंस फोकल परसन मुकर्णर कर दिया क्या इस्पेशल आडिक टीम मुल्तान वेस्ट मैंसमेंट कंपनी में गुजिश्टा 4 साल का इस्पेशल आडिक करेगी इस हवाले से साल 2014 से लेकर साल 2018 तक का आडिक क्या जाएगा जबकि गुजिश्टा साल होने वाले आडिक में 90 करोड रुपे की बेजाप्टियां सामने आए थी जिसके बाद मुल्तान वेस्ट मैंसमेंट कंपनी में करप्शन का केस मैप के पास भी मौजूद है बार बार करप्शन के लजमात पर दुबारा आडिक कराने का सैसला किया गया है इस हवाले से आडिक टीम को डेटा फराहम करने के लिए डिरेक्टर फिनांस को फोकल परसन मुकरर कर दिया गया और अब कुछ बात करें करप्शन के हवाले से तो मुल्टांट में जी-एम सुई नौधर गैस मीर बहादर बुक्टी करप्शन केस की समाथ भी अडालत ने जी-एम को जोड़िशल रिमांट पर जेल पेश दिया मजीद अस रिपोर्टमेंट अडालत में मुल्दिम मीर बहादर बुक्टी को जोड़िशल रिमांट पर जी-एम सुई नौधर गैस मलतान मीर बहादर बुक्टी को 28 सितंबर को बहावलपूर्ट से गरिक्तार किया था एफर ये के मताबिक मीर बहादर कां के खिलाफ कर्वशन के शिकायाद पर इंकौाइरी चल रही थी जेम सुई गैस पर साड़े पांच करोर रुपे रिश्वत लेने का बेल्जाम है और अब कुछ बात करेंगे महालियाती आलूती के हवाले से तो डिप्टी कमिशनर पहावलपूर्ट महामद ऐयूब खां स्मोग रोकने के लिए इनक्शन नजर आते हैं कंट्रोल पाने के लिए एकदामात करने के हवाले से 16 रुपनी कमेटी कायम कर दी कुछ बात करें मैपको के हवाले से तो आपको के हवाले से तो आपको बताएं के शेहरे औलिया में बिजली के मसाइल का अब होगा अजाला मैपको मुलतान का मुझाफाती इलाकों में 52 नए ग्रिड स्टेशन बनाने का फैसला किया किया है मैपको हुकाम ने 5 साल में लखने वाले नए ग्रिड स्टेशन का पेपर वर्थ भी मुकमन कर लिया मैपको हुकाम के मुझाबिक नए ग्रिड स्टेशन मुझाफाती इलाकों में बनाये जाएंगे इन ग्रिड स्टेशन से दूर दराज के इलाकों का वल्टेज इशू हल होगा जबके नए ग्रेलू कमर्शल और सनपी कनेक्शन दिया जा सकेंगे मेपको हुकाम के मताविक नए ग्रिडी स्टेशन का पेपर वर्ग मुकमल कर लिया गया है नए ग्रिडी स्टेशन के बनने से मेपको का ट्रांसमिशन सिस्टम काफी बेहतर हो जाएगा खरसूसी अफराद के लिए एक अच्छे खबर अब ट्रांसपोर्ट पर 50% रियाइटी टिकेट मिले की एडिशनल डिप्टी कमिशनर बहावलपूर डॉक्टर सेफुला भटी ने ट्रांसपोर्टर्स को स्पेशल परसंस को 50% रियाइटी टिकेट देने की हिडायाद जारी करते बेसी अलियकबर भटी ने धेरागाजिगान के जलाए बहबूत फंडबोट के इजलास में 892 दर्खासते मनजूर कर ले मेरिच करांट की 666 दर्खास्तों पर 1.3,4,000 रुपे की माली मन्जूरी भी दे दी गई DCR एक बरबटी ने जलाई बहगूत फरेंट्स बोर्ड के जलास में दर्खास्तों का जायता लिया डिक्सित में ने 892 दर्खास्तों पर माली अमदाद की मन्जूरी दे दी सरकाई मुरादین की दर्खास्तों पर 1.22,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, भी मलाजम की हग तल्पी नहीं होने दी जाएगी दर्खासों की वसूली पर काज़ाद की मुकमल जाँच पर टाल की जाएगी काज़ाद की तक्मेल के लिए बेहतर रहनमाई की जाएए इजलास में अडिशनर डिप्टी कमिशनर जनरल फारूफ साधिक और कमेटी के दीगर अराकिंग भी मौजूद थे खवरदार होशियार डिप्टी कमिशनर पहावलपुर ने नहरों से पानी चोरी करने वालों के खिलाफ अफसरान को देशत गर्दी की दिफात के तहत मुकर्दमा दर्श करने के एहकामाँ चारी कर दिए पानी चोरों पर 430 की बजाए 788 की दफात लगाई जाएंगे डिप्टी कमिशनर आफस में नहरों से पानी चोरी के हाले से अहम जलास का नकाद हुआ इजलास में महिकमा नहरों और एगरी कल्सराल अस्तरान ने शिर्कत की डिप्टी कमिशनर मुहमद ईवीज कान ने कहा कि पानी चोरी और सीना जोरी करने वालों पर देशत गर्दी की दफात के तहत मकदमा दर्श कर आजए जाएंगे पानी चोरी करना जडरी चोरी की फसल तबा करने के मतरादिफ है महिकमा की मिली बगत से पानी चोरी के थबूत मिले तो सरकारी मलाजम को जला बदर कर देंगे मलतान पालिस के आला अफसरान की थानों में अदम दिल्चस्पी पर शहर के आठ अहम थानों में आर्जी एसेचोस तायनात कर दिये हैं मुस्तकिल एसेचोस ना होने की वज़ा से शहरियों को मुश्किलात का सामना है मलतान के मुश्किल थानों प्रानी कोतवाली, लुहारी गेग, शाशमस, सीतल मारी, राजादाम, भुदरा सनत और चेहलत में आर्जी एसेचोस तायनात किये हैं पॉलिस सब्सरान के अदम दिल्चस्पी के बास इन थानों पर मस्तकिल एसेचोस नहीं लगा जा सके वुकला ने तीन मुल्जमान को धर लिया जिस पर सदर डिस्ट्रिक बाहर मलिक महबूब अली संदिला ने हरताल की कॉल दे दी मुहमद मकसूत की ये रिपोर्ट डिस्ट्रिक्ट कोड में लड़ाई जगरे खत्म ना हो सके पेशी पर आये मुल्जमान ने साबिक सदर रहाई कोड बार मुल्तान शेर जमान पुरेशी पर हमला कर दिया 35 से जएद अफराद ने हमला किया जिस पर वुकला ने तीन मुल्जमान को पकड़ कर पुली स्थाना चेहले के हवाले कर दिया दूसरी तरफ डिस्ट्रिक्ट बार मुल्तान की जानिब से वुकला पर हमले के खलाफ हर्ताल का ऐलान भी कर दिया गया पेशी के बाद बार जब निकले हैं तो उन्होंने शेर जमान पहात थापाई और जोदगोप किया उन्होंने कातलाना हमला किया और उनके पास महरान और इसकी ताकिक हो रही है असला कैसे आगया उनके पास प्रेस कॉन्फरेंस करते हुए सद्र डिस्ट्रिक्ट बार एसोसियेशन मलिक महबूब अली संदेला ने कहा कि एडिशनल सेशन कोड में लैंड देन के हवाले से केस की समात हुई जिसके बाद अदालत से बाहर आते ही मसल्ह मुल्जमान ने साबक सदर हाई कोड बार मुल्तान शेर जमान कुरेशी और उनके साथी वकला पर हमला कर दिया और तशदुत का निशना बनाया पॉलिस मुल्जमान को फौरी गिर्फतार करें अदालतों में आकर हमला करना अदालतों की तोहीन है उन्होंने कहा कि मुल्जमान को आज ही गिर्फतार ना किया गया तो अगले लाहे अमल का ऐलान कर देंगे यह पकड़े गें यह लोग तेन जिसमें पकड़े गें और यह ड़केट, इश्तियारी और कबजा ग्रूप के यह लोग हैं, यह सारे प्री प्लैन था शेर जमान कुरेशी का कहना था के मुल्दमान के मुकदमात में मुल्बिस हैं उन्होंने मुखालिफीन नसीम अबास शाह और तयज़ बिलाल की एमापर्थ शदूत का निशाना बनाया कि चहरी जज़िस और वकला गेर महफूज हो चके हैं पॉलीस मुलिजमान गृफ़तार करके इन्हें कैफरे किरदार तक पहुचाए कैमरामेन मुखमद बिलाल के साथ मुखमद मकसूद मुल्तान और अब कुछ बात करें गरीब किसान की तो आपको बताएं कि मुल्तान के इलाका पुराना शुजाबाद रोड पर कास्तकारों ने महकमा अन्हार के खिलाफ मुझाहरा किया उनका कहना था कि पानी की अदम फराहमे की वज़ा से हमारा दो हजार एकर से जाइक का रखबा बंजर हो गया अकबार साथी की रिपोर्ट पुराना सुजाबाद रोड पर कास्तकारों ने महकमा अन्हार के खिलाफ शदीद मुझाहरा किया उनका कहना था कि पिछले छे सालों से इन्हें पानी नहीं दिया जा रहा जिस से उनकी दो हजार एकर से जाइज जमीने बंजर हो गई हैं यह जलम और नाइन्साफ हमारे स्थाथ ही क्ई हुआ? उन्होंने आला हुकाम से नोटस लेने और अन्साफ रहम करने का मतालबा किया है हमारा मसला है छे साल से हमें पानी की बूंदनी जा रही पान्च शे साल से तकरीब पन्स छीबई दो हैं मुजहरीन का कहना था पिछले पांच सालों में कैई बार मुतलका डिपार्टमेंट के हुकाम को मसला के हल के लिए दर्खास दी मगर शुवाई ना हो सकी कैमरामैन मुजहिस सल्टान के साथ अकबाल सादिक मुल्तान अब रुख करते हैं रहीम यार्खान का तो रहीम यार्खान में लाइसंस ना मिलने पर ड्राइवर्स का डिपार्टमेंट के लाइसंस ना मिलने पर ड्राइवर्स के लाइसंस ना होने के बाइस सड़कों पर कभी मोटर वे और कभी ट्राइवर्स के हाथों चालान करवा रहे हैं देड मासे डीपियो और डीएसपी ट्राइवर्स के दफादिर के चक्र लगा रहे हैं लेकिं ताहा लाइसंस नहीं बना जब भी हम रोड पे चड़ते हैं सड़क के उपर तो हमें भारी भारी चलान कर देते हैं पुलीस वाले मुसाहरीन का मजीद कहना था कि हुकामे बाला और डेपटी कमिशनर से लाइसंस बनवाने की अप्रील करते हैं कहीं लाइसंस नहीं मिल रहे तो कहीं मुलाजमीन को मुस्तकिल नहीं किया जा रहा मुलाजमीन ने एड्मिन ब्लॉक में काम बन करके हैं सिजाच किया पहुत दिन जिकरिया युनिवस्टी में डेली वेजिस मुलाजमीन अपने हद से महरूम है 15 साल से डेली वेजिस पर मुलाजमीन होने के बावजूद वादों और कानून के मताबक मस्तकिल नहीं किया जा सका युनिवस्टी इंतजामिया की जानच से 800 डेली वेजिस मलाजमीन को मस्तकिल नहीं किया जा सका जिस पर डेली वेजिस मलाजमीन की जानच से इहतजाज किया गा मज़ाहरी ने कहना था कि यен अचुनिया ने बार हाप मेटी बनाई लेकिन इनको मस्थखिल करने के हवाले से कुछ नहीं किया गा मुझाहरी ने दमकी दी कि अगर यूनिवस्टी के डेली वेजिस मलाजमी को मुस्टिकल ना किया गया ते अहतजाज का सलसला वसी किया जाएगा मुझारी ने मुझालबा किया कि गवरनर पंजाब और चीफ चेस्टिस ऑफ पाकिस्तान कानून के मताबिक हमें मुस्टिकल कराएं डेली वेजिस मलाजमी ने एहतजाजन भाव दिन जिकरिया इनिवस्ट्री एड्मेंड लॉक में काम बंद कर लिया डेप्टी कमिशनर मुझसिर रियाजमलिक ने फात्मा जेना अस्पताल का दोरा किया और दीकर वाट्स का मौइना भी किया जहां पर उन्होंने एक एल्ट्रसाउंड मशीन की नवीद भी सुना दी बसी चांदे है जनेज अन्वर की इस रिपोर्ट में डेप्टी कमिशनर मुझसिर रियाजमलिक ने शहबाज शरीफ हस्पताल का अचानक दोरा किया डेप्टी कमिशनर ने डॉक्टर्स और पेरा मेडिकल स्टाफ की हादरी और तीबी सहुलियात का मौइना किया डिप्टी कमिशनर ने अद्वियात का स्टोर और फार्मेसी में रिकार्ट की भी इंस्पेक्शन की डिप्टी कमिशनर का कहना है कि शेबाज श्रीफ अस्पताल रोजाना हजारों मरीजों को तीबी सुलियात फराम कर रहा है अल्टरासाउन एक्सरे और डालेसिस में तमाँ जदीद टैस्टों की सहोलियात बिला मावज़ा फराम की जा रही है हमें मसाल का भी सामना है रष होने के बाईस एक अल्टरासाउन मशीन का भी इदाफा कर रही है डिप्टी कमिशनर का मजीद कहना था कि हकूमते पंजाब से शबाशिफ हस्पताल की मजीद तोसी के लिए दर्खास करेंगे डॉक्टर्स की कमी पूरी करने के लिए भरती का अमल मुकमल कर लिया गया है मेरिट पर टॉप करने वालों को शबाशिफ हस्पताल ताइनात किया जाएगा कैमरामेन मुक्तियार बलोच के साथ जुनेद अन्वर मुल्तान मुझफर कर्में सिदादे खसरा मोहिम शूरू होने से कबल सीईओ हैथ डॉक्टर सदीग बलोच और डी एचो पर यूनट डॉक्टर तारिक महमूत ने जिर भर के लिए किये के एकदमात के हवाले से प्रेस कॉनफरंस की प्रेस कॉनफरंस का एहवाल बता रहे हैं भियोरो चेफ तैयब सर्थ मुदफर कड़ में सीईओ है डॉक्टर सदीग बलोच ने प्रेस कॉनफरंस करते हुए कहा है कि मैटमें सेहत 15 तारिक से बाकाईला इस सतादे खसरा महीं फिलू कर रहा है जिसके लिए टीम-ए फिल्ड में जाएंगी मुक्तले मखामाद पर पॉइंट काइम करके वहां बच्चें को खसरे के इंजेक्शन लगाए जाएंगे उनका मजीद कहना था कि मुदफर कर जिला में खसरा के शिकार मरीज कम है लेकिन आलमी सता पर इसमें इदाफा हो रहा है गटर सदीक बिलोज का कहना था कि तहसी बच्चे को टीका रियक्स कर जाता है तो इसी प्लैनिंग भी अभी से चर ली गई है इस हवारे से वालदेन की जाने से किसी किसम की कोई शिकायत सामने नहीं आएगी दीलोज के खेना था कि अवाम और वालदेन से अपील है कि वो अपने बच्चों को खसरे के टीका लगवाएं ताकि कोई भी बच्चा ठीका लगवाएं बगार ना रह सके कैमरेमेन अकरम शेजाद के साथ तईयब सैस मदबफर काई नवाज शरीफ जर्य यूनिवरसिटी में मौसमियाती तबदिलियों की जराद पर असराद के नाम से दो रोज़ा इंटरनेशनल काउंफरेंस इखताम पजीर हो गई मसीता सिला चानते हैं गोहर रहमान की रिपोर्ट में नवाज शरीफ जर्य यूनिवरसिटी में मौसमियाती तबदिलियों के जराद पर असराद के मौज़ू पर दो रोज़ा इंटरनेशनल काउंफरेंस इखताम पजीर हो गई काउंफरेंस के आखरी रोज सुबाई वजीरे जंगलाद सब्तैन खान ने खुसूसी शिर्कत की वाईस चांसलर नवाज शरीफ जर्य यूनिवेस्टी डाक्टर आसिप ने सुबाई वजीरे जंगलाद को यूनिवेस्टी के हवाले से खुसूसी ब्रीफिन डी वाइस चांसलर का कहना था कि ग्रीन एंड क्लीन पंजाब महिम माहूल के हवाले से मामुन साबित होगी रवा साल में अब तक हमारी जानिब से 30,000 दरक्त लगाए जा चुके हैं हर स्टूडन्ट ने प्लांट लगाया, हर बच्ची ने प्लांट लगाया लेकिन एक बहुत स्पेशल हमने काम किया है वो ये कि हमने मदर्से के बच्चें को बलाके उनको ये ओनर्शिप दी उनके फोटो भी कहीं से हैं और उनको हमने एक इस कारे खेर में उनको शामल किया सुबाई वजीर जराद सुब्टैन्व खान ने कान्फरेans से खिताब करते हुए कहा कि Пाकिस्तान महौलियाती तबदीलों से मतासिर होने वाले मुमालिक में सरेफहरिस्ट है खश्वीम जराद मोसमियाती तबदीलों से शदीद मतासिर हो रही है पाकिस्तान की 50% से जाइद अबादी जराद से वाबस्ता है हमें माहुलियाती अलूद्गी को कंट्रोल करना होगा दो रोजा इंटरनेशनल काउंफरंस में अमरीका, चाइना, सोडान, जर्मनी और एरान से माहरीन ने शिर्कत की कैमरामें मुहमद इर्पान के साथ गोहर रह्मान मुलतान आगे बढ़ते वे आपको बताएं कि बहावन लगर में अम्मने अब्दुलगपार बट्टू की नाहली के लिए दर्खास पर समाथ थी इलक्शन ट्रेबुनल ने मने समयत दीकर फरीकें को 24 अक्तूबर को तलब कर लिया जिस्टिस काजी मुहमद अमीन इहमद पर मुस्टमिल इलक्शन ट्रेबुनल ने नकाम उमीदबार सेद मुहमद असकरशा की दर्खास पर समाथ की दर्कास गुदार की जानेट से अली एहमद चिश्टी अड़ोकेट ने दराल देते हुए मौकफ एक्तियार किया कि पॉलिंग अमला की ड्यूटी इलेक्शन कमिशन से इजाज़त लिए बगए तद्दील की गई जो के खिलाफ एक आनून है दर्कास गुदार ने इलेक्शन ट्रेबिनल से सदा की कि फार्म पैंटारिक उस्मान की दर्कास गुदार ने मौकफ रक्तियार किया कि पॉलिंग अमला की ड्यूटी इलेक्शन कमिशन से इजाज़त के बगएर तब्दील की गी फार्म 45 और 44 पर प्रिजाइडिंग आफिसर्स के दस्तकत नहीं इलेक्शन में बैलेट पेपर्स के डबल सीरियल जारी की गी दर्कास गुदार में इस तला करते हुए कहा कि एलेक्शन कमिशन ट्रेबिनल पीपी 237 से इंटखाब कल अदम करार दे कर दोबारा इलेक्शन करवाने का हुपन ले दीगर ख़बने बलेटन का हिस्सा बनाएं आपको बताएं कि रहीमिर खान के हलका पीपी 263 का रिजल्ट इलेक्शन टर्विनल बहावलपूर में चैलिंज कर दिया गया मुस्लि मलीक नून के उमीदवार महमुद लेक्शन चीमा ने लेक्शन टर्विनल में परटीशन दायर की थी पीपी दोसोत रेचेट पर तैरीक इंसाफ के अमीदवार चौधरी मुहमद शफीक ने कामयाबी हासिल की थी मुस्लिग नून के अमीदवार महमूद लहसन चीमा से चौधरी मुहमद शफीक के वोट का फर्द 4500 उसा महमूद लहसन चीमा ने एलेक्शन 2018 में पीपी 237 के नताज एलेक्शन ट्रेबिनल भावलकूर में चैलेंज कर दिये महमूद लहसन चीमा ने पेटिशन में वाकर फट्यार किया है कि दुराने एलेक्शन इनके पॉलिंग एजेंट्स को बाहर निकाल दिया गया और गिंती के वक्त भी इनके पॉलिंग एजेंस मौजूद ना थे एलेक्शन के दरान बेजात्गियां पाई गई हैं और इनको हराने के लिए उनके वोट को मस्तरद कर दिया गया हलका में मस्तरद वोट की कदाद 2400 है नहमूद रहसन चीमा ने पेटिशन में सदा की है कि पीपी 263 के एलेक्शन को कलदन करा देत हुए दुबारा वोटिंग या गिंती कराने के एहकमाद जारी किये जाएं इलेक्शन ट्रेबिनल भावलपूर के जैज जेस्टिस काजी महमद अमीन ने 12 अटूबर को चौधरी महमद शफीक समय इलेक्शन में हिस्ता लेने वाले तमाम उमीदवारों को बलवा लिया है पीपी 292 के जिमने इलेक्शन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जलाई के आदत में नूनली के उमीदवार अवैस लगारी के हमायत का एलान कर दिया पीपल्स पार्टी की जलाई का आदत और स्पोर्टरान अब तीर की बजाए शेर पर महर लगाएंगे पीपी 292 के जिमने इंतखाब में उमीदवार वोट बैंक बनाने में मसरूफ है पीपी 292 में नूनली के उमीदवार अवैस लगारी को पाकिस्तान की बड़ी सियाफी जमाद वीपल्स पार्टी पार्लिमेंटेरियन की जिलाई क्यादत की हमायत हासल हो गई है हमायत का एलान वीपल्स पार्टी के जिलाई सेकरेटरी जनरल सरदार अली मुराद कैतरान डिस्ट्रिक बीजी खान वीपल्स पार्टी के सीनियर नाइच सदर अधर खान सुखानी और सिटी सदर बाबात ताहिशा ने किया पर मुस्लिक की हमायत का एलान किया है अब पीजल्स पार्टी के वोटर और मरकजी क्यादत पीपी 292 के जिमनी इलेक्शन में लिगी उमीदवार की स्पोर्ट करेंगे पीटीय के उमीदवार मकसूद खान लगारी के लिए पीपी 292 का मारका सर करना बहुत बड़ा चैलेंज बन गया है देखना ये है कि जिमनी इलेक्शन में काम्याबी का सहरा किसके सर सज़ेगा कैमरमन देहान के साथ जिशान सफदर रोही देरागाजी खान जिशान सफदर की रोपोट आपने मुलाइसा की अब कुछ बात करेंगे सर सबस पाकिस्तान की सुबाई वजीर जंगलात, माही परवरी और जंगली हयाद पंजाब मुहमद सब्टैन खान का कहना है कि सुबा में पांच साल के दौरान सतर करोड पौदे लगाने का टार्गेट मुकर्जर किया गया है साबका पंजाब हकुमत ने जंगलात लगाने के हवाले से इंतहाई गफलत का मुझाहरा किया रिपोट कर रहे हैं रसा मलिक सरक्ट होस मुल्दान में प्रेस कॉन्फेंस करते हुए मुहमद सब्टैन खान का कहना ता कि साबका हकुमत ने सलाना बजट का इशारिया तीन फीसद जंगलात के लिए मुक्तस किया जिसे मजूदा हकुमत ने बराकर एक फीसद कर दिया है इंबर माफ्या को सजाएं दिल्वाने के हوाले से खीसधे मुझस्टै Communist मुकरण किया जाएंगे ताकि मुकदमात का जल फैसला हो सके हमने फौरिस्ट्री के जरिए किलाइमेट चेंज के साथ بھی हमने फाइट करने हमने फौरिस्ट्री के जरिए environment को भी सीधा करने सुबाई वजीर जंगलाद का मजीद कहना था कि तालीमी अधारों, होस्पिटर्स और सरकारी दफातिर में दरख्त लगाने की खसूसी मुहिम शुरू कर दी है जिससे समोग का खात्मा और महोल में मुस्बे तबदीली नज़र आएगी सुबाई वजीर जंगलाद का कहना था कि मैकमें जंगलाद के फॉरिस्ट गार्ड्स को मोटर सेकल और लाउंस दिया जाएगा मजीद गार्ड्स बर्थी किये जाएंगे और अफसरान को बाखतियार बनाया जाएगा कैमरेमन मुहमद अर्फान के साथ रसा मलेक मुलतान मुलतान में पाकिसान दरीक इनसाफ के एम पिए हाजी जावेद अख्तर अंसारी की मुशीर वजीर अलाप पंजाब बनने के बाद मुलतान आमद पर उनका शानदार इसकबाल किया लिया के साथ साथ कारकुनान ने डोल की थाप पर रक्स करके हाजी जावेद अख्तर अंसारी का इस तकबाल किया तमाम अंचमन ताजरान का तमाम दोस्तों का तमाम बच्चों का दिल की थाप गराईयों से शुक्रिया दा करता हूं कि आप लोगों ने जिस तरह मेरी आवसला अवसाई की इस मौके पर पाकिस्तान तहरीक इनसाफ के कारकुनान और ताजरान गुल्शन मार्केट की जानिप से M.P.A के इस तकबाल के लिए भरपूर इंतजामात किये गए थे और हाजी जावेद अख्तर अंसारी को कारकुनान की जानिप से बनाए गए खूसी फलोट पर सवार करवाया गया और हाजी जावेद अख्तर अंसारी कारकुनान के हमरा फलोट पर सवार होकर अपने घर की जानिप रवाना हुए इस मौके पर मुशीर वजिर आला पंजाब का कहना था कि वो तमाम कारकुनान, ताजनान और इलाका की अवाम का शांदार इस्तक्बाल करने पर इंतहाई मश्कूर है और अब भरपूर अंदाज में कफ्तान के मिशन के मताबिक अवाम की बेहतरी के लिए दिन रात काम करेंगे कमरामन नईम कुरेशी के साथ से यद माजिन मुल्तान टेस्टिस लाहूर हाई कोट यावर अली 11 अक्तूबर को अलविदाई दोरे पर भावल पूर आएंगे डिस्ट्रिक एंड सेशन जजज चौहदरी मुहमद तारिक जावईद ने सेक्यूरिटी इंतजामात के हवाले से डिस्ट्रिक पॉलिस आफिसर को खत लिख दिया जवेद की जाने से चीफ चेस्टिस को जहराना दिया जाएगा तकरीग के हवारे से डिस्ट्रिक एंड सेशन जजज की जाने से दावत नामें भी जारी कर दी गए हैं रुख करेंगे मियावाली का जहांपर डिस्ट्रिक पॉलिस आफिसर स्यद कररार हुसान ने तहसील एस्पी मुहमत مسعود गुजर और थानों के स Х1 पी शरीक हुए अजमन दाजरान के अधिदरान और अवाम की बड़ी तदाद खुली के चाहरी में शरीक थी। जनरली तो पीसफुल एरिया है कोई यहां पर अगर हम इसको दाउत खेल के साथ या कुंदिया के साथ या किसी और मियावाली के बड़े थाने के साथ कंपरेजन में जाएं तो यहां पर ऐस सच मुझे कभी कोई ज्यादा इशू खुली के चाहरी में लोगों ने डी पियो मि किमिस्टर मुलतान आफिस के नो मुझेखिव उहतेदारान की तक्रीब हल्फ पर दारी के निकात रर्जा हौल में किया खिया तक्रीब का इहवाल बता रहे हैं अद्नान याको अपने फराइज पूरे इखलास और ज्यानत के साथ अंजान दूँगा नेज तन्जीम के निजाम और काम में जहां कहीं कोई खरावी महसूस करूँगा उसे दूर करने की पूरी कोशिश करूँगा अपका यूनिट डिप्टी कमिश्टर मुलतान आफिस के नो मुन्तखिव उधेदारान की तक्रीब हलब बर्दारी में मरकजी अपका ओतेदारों और जिलई हुकाम ने शिरकत की तक्रीब में इतहाद गूरुप की काबिना में अपका यूनिट के सदर शाहिद महमूद नाइब सदर अमानूला जनल सेक्री सेद ताहिर अबास शाह सबै दीगर ओदेदारान ने हलप उठाया इस मोके पर अपका यूनिट के सदर शाहिद महमून ने मतालबा किया कि जिलई इंतजामिया अपका मुलाजमीन के बच्चों को तालीम और सेहत की सहुलियात फरहाम करे सेहत और तालीम आपके पसंदीदा शुबाजात हैं जिनके लिए आप अपने दिल में बहुत दर्द रखते हैं और इन शुबाजात की बेहतरी के लिए दिन रात कोशा हैं तकरीब में डिप्टी कमिश्टर मदसीर रियास मलीक ने अपका ओधेदारों को काम्याबी पर मुबारक बात पेश की इनका कहना ताकि अपका मुलाजमीन के जाइज मसाइल हल करने के लिए अपना भरपूर किरदार अदा करेंगे नो-मन्तखिब ओधेदारान खुद को रियास्त पाकिस्तान का मुलाजम समझ कर काम करें रियास्त के लिए काम करें होते हैं तो आप मुनाफिक के लिए कतन नहीं करें होते हैं आगे बढ़ें आपको बताएं कि आल पाकिसान कलर्टस एसोसियेशन के सुभाई जनरल सेक्रेटी फखर रर्मान रहीमिया खान पहुंचे। आपका मतहिद है अपका की जुद जहर से ही मौझूदा दोर में कलर्कों को इज़त मिलने के साथ साथ हुकूब भी मिल रहे हैं। एक जनरीर में ताक्त ज्यादा है एक जनरीर में ताक्त ज्यादा है कोंकर कट्छे में बरकत है। कैमरमें अन्वर सुहिल के साथ आमिर भटी रोही रहीम यार्थान। बहावलपुर में पंजाब क्लीन एंड ग्रीन प्रोग्राम के तहट वेस्ट मैनिज्मेंट कमपनी की जानेद से आगाही केम्प लगाया कया। कैम्प के बारे में बता रहे हैं महमूद सहीर। कैमरमें असमान नमाज के साथ महमूद सहीर। कुछ बात करें जारात के हवाले से तो आपको बताएं रहीम यारखान ने इन सर्वस एग्रिकल्चर ट्रेनिंग इंस्टिटूट में एग्रिकल्चर आफिसर्स के लिए दो रोज़ा ट्रेनिंग का इनाकाद किया गया। के आपकरी रोज़ एग्रिकल्चर आफिसर्स को प्लान, प्रोटेक्शन, कम्यूनिकेशन, बेरियर, निट्रेशन की एहमित समेथ दीगर आहम मौज़ात पर आगाही लेक्चर दिया। डिरेक्टर इंस्टिटूट आशिक हुसेन सांगी का ठेना था कि ट्रेनिंग का मक्सद एग्रिकल्चर आफिसर्स की फणी महारत में निखार लाना है। हमारे मुल्क में जो निट्र्स की कमी है जमीनों में और हमारा फार्मा इससे आगाह नहीं है तो उसके बारे में ये लेक्चर दिया जा रहा है। इस तरह के तरवियती वर्क्शॉप से ना सिर्फ एग्रिकल्चर आफिसर्स मातहद अमले और किसानों में बहतरी आएगी बलके फसलों की पैदावार में मजद इजाफा करने में भी आहम केदार अदा कर सकते हैं। ये अमरमेन काशिक नूर के साथ अमिर भटी रोही रहीमिर खाद। कर रहा है। डाकू दुकान में आने वाले गाहकों को भी यर्गमान बना कर लूटते रहे। दुकानदारों का कहना है कि पॉलीस इतला के एक घंटे बात मौके पर पहुंची। और अब कुछ बात करेंगे खेल और खेलाड़ी की। मुल्तान के जवारी ग्राउंट पे होने वारी पंदरवी स्टेट बैंक गवर्नर कप में बैंक इसलामी ने अलबर्का बैंक को तेरा रन से शिकस्ते कर मैश अपने नाम कर लिया। मैश का इहवाल बता रहे हैं अदनान याको। मैश के महमाने खसूसी डिप्टी चीफ मनेजर स्टेट बैंक अला बख्ष थे जबके स्टेट बैंक के असिस्टेंट मनेजर इमरान सदफ और असिस्टेंट डारेक्टर फही मर्शद भी इस मुके पर मुझूद थे। असिस्टेंट मनेजर इमरान सदफ का कहना था कि स्टेट बैंक गवर्नल कप से बैंक के मुलाजमीन को तरोताज़गी मिलती है। इन्होंने कहा कि टोर्ना मिन्ट में मुख्तलिफ कलब से खिलाडियों को भी खेले का मुका मिलता है जिससे इनकी होसला अफजाई होती है। मैच में बैंक इसलामी के अजान शाकिर को बेतरीन कारकरदगी पर मैन ओवधी मैच करा दिया गया। कैबरावन मुहमद इर्फान के साथ नानिया कूप मुलतान रुक करेंगे रहीमिर खान का जहां पर अबासिया कॉंपलेक्स में हुआ सोना डिस्टिक्ट चेंपिंशिप के कौलिफाइंग राउंड का आखरी मैच मेच्च मतरीता सिलात आमिर भट्टि की रिपोर्ट में अबासिया स्पोर्ट कॉंपलेक्स में सोना डिस्टिक्ट चेंपिंशिप के कौलिफाइंग राउंड टू के आखरी मैच में कांजू क्रिकेट कलब ने टॉस जीद कर पहले बालिंग का फैसला किया अब बड़े लेवल के मुकाबलों में जीद के लिए खूब प्रेक्स करेंगे पीदी की चौफी भी अपने नाम करेंगे कैमरमें काशिफ नूर के हमरा आमिर भटी रोही रहीम यार खान रहीम यार खान गौर्मेंट पाइलर्ट सेकंडर स्कूल में तहसील भर के स्कूलों के तलबा तलबात के दरमियान नाथ खानी का मुकाबला हुआ मसिद बता रहे हैं आमिर भटी आहुं से ये शेदा तेरा गवर्मेंट पाइलर्ट सेकंडर स्कूल के हौल में तहसील भर सेबी स्कूलों के दरमियान नाथ या मुकाबला हुआ नाथ या मुकाबले में सनाखानों ने नाथ रसूल मकबूल का नजराना पेश किया तो शिरुगा की जुबानों से बेसाफ़ता सुभान अल्ला की आवादें बुलान हुई नाथ या मुकाबले में कारी मुहमद रफीग, कारी मुहमद रयूब और अजीज रह्मान बटी में बदोरे मुंसिद के फराइज सर अंजाम दिये मुकाबले की काडिनेटर मुहमद तारिक बिलाल का कहना था कि नई नसल में रसूल पाक की मुहबत में इदाफा करने और सुन्त पर अमल पैरा करने के हवाले से हमें अपने मुआशरे में अपना अहम चरदार अदाद करना चाहिए आज नात रसूल मकबूल के हवाले से तकरीर मुकाबला जात हो रहे हैं और कल मिली नगमा के हवाले से यहां पे होगा तो इन्शाला वो प्रोग्राम भी होगा नातिया मकाबले में पहली पुजिशन गवर्मन्ट पालिट सेकंडर स्कूल के तालब इल्म निसार अली दूसरी पुजिशन गवर्मन्ट पालिट स्कूल के तालब इल्म वसीम अख्दर और तीसरी पुजिशन गवर्मन्ट तरिंडा सवाई खान सकूल के तालब इल्म हस इसला अच्छी जाएंगे एर यूनिवर्शिटी मुल्टान और खलाई तहकी के कौमी इदारे स्पाकों के जिरे इहतमाम वर्ड स्पेस वीक की हफ्त रोजा तक्रीबात के दूसरे दिन में बच्चों के माबें पोस्टर मुकाबला हुआ अलिश्मा आसिफ की रिपूर्ट पेस वीक के दूसरे दिन मुक्तलिफ स्कूल के बच्चों के दर्मयान पोस्टर बनाने का मुकाबला हुआ जिसमें छे टीमों ने हिस्सा लिया बच्चों ने स्पेस से मतलिक पोस्टर पर अपनी सलाहियतों के जोहर दिखाए किसी ने सोलर सिस्टम बनाया तो किसी ने अपना पसंदीदा सियारा कोई खलाई मालूमात को ड्राइन की सूरत में सफाथ पर उताता नजर आया तो किसी ने खलाई शटर और खला नूर्दू के स्केच बनाया तक्रीब के चीफ गेस्ट और जर्ज डिफ्टी चीफ पारको मलिक उस्मान जावे थे तक्रीब में डायरेक्टर केमपस डॉक्टर गुलाम अली फोकल परसंट डॉक्टर मिया मुहमद अबास ने भी शिर्कत की बचे बहुत प्रोग्रेसिवली वर्क कर रहे हैं और बहुत ही इंटलेक्ट्चुल हैं बचे अगर हमका काम देखें तो बहुत ही क्रेटिविटी नजर आएगी आप लोगों को क्लब पेटिन डॉक्टर इदनान का कहना था कि मुकाबले का मकसद नई नसल को खलाई तहकीक के बारे में अगा करना है और इनकी सलायतों को सरहाना है तकरीबात 10 अक्तूबर तक जादी रहेंगी इन हफ़ रोजा तकरीबात में शॉर्ट डॉकुमेंटी, मुवी, सेमिनार, स्पेस वाक और पोस्टर बनाने के मुकाबले होंगे इसके अलावा स्पेस वीक में तकरीबी मुकाबले, खलाई मेला, रोकट बनाने के मुकाबले और खुसूसी लेक्चर भी शामिल होंगे स्पेस वीक के हवाले से मुक्तलिफ स्टूरेंट में पोस्टर मुकाबले का मकसद खलाई मालूमात और इल्मे इजापे के साथ साथ बच्चों की तखलीकी सलायतों को उजागर करना है कैमरामेन एडी नवास के साथ अलशबा सिफ मुलतान